हाई फ्रेंड्स मेरे रेंड्स का आप सबको स्वागत करती हूं मैडम की किचन में दोस्तों आज हम एक ही बैटर में चार ब्रेकफास्ट रेसिपी बनाएंगे वीडियो को जरूर रेंड तक देखे अगर मेरे चैनल पर नए है मेरे चैनल को सब्सक्रेब कर दीजिए चलिए सुरू करते हैं साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट रेसिपी सबको पसंद है जैसे की इडली दोसा उत्तपम और वड़ा लेकिन यह सब बनाने के लिए अलग अलग बैटर प्रिपेर करना पड़ता है आज कल के बीजीर लाइफस्टाइल में रोज रोज ए बैटर बनाना हर रोज एक नई रेसिपी बनाना मुश्किल होता है लेकिन मैं आज आपको एक एसे बैटर के बारे में बताऊंगी जिससे की आप एक ही बैटर से तीन-चार ब्रेकफास्ट रेसिपी बना सकते हैं और यह बैटर को आप पांच-छे दिन तक फ्रीज करके भी रख सकते हैं औ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिएगा आपकी एक लाइक मुझे ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए और एंकुरेज करेगा प्रोसेस शुरू करने के लिए मैं यहाँ पे तीन ग्लास नॉर्मल चावल ले रही हूँ अगर आपको इडली राइस मिल जाता है तो यह बैटर बनाने के लिए बहुत बढ़िया है नहीं मिलता है तो नॉर्मल चावल से भी बना सकते हैं तीन ग्लास चावल के लिए एक ग्लास उरद दल लेना होगा मैं यहाँ पे घर पे कुटा हुआ उरद दल ले रही हूँ इसलिए कोई कोई दाने में छिलके है बैटर बनाने के लिए तीसरा इंग्रिडियंट पोहा यह आधा ग्लास लिजे और साबू दना वान फोर्थ ग दाने डालेंगे ताकि जब बैटर प्रिपेर करेंगे बैटर को पफी बनाने में मदद मिलेगा अब इस अब इंग्रिडियंट्स में पाने डालकर चार-पांच घंटा अच्छे से भीगोने के लिए रख लेंगे छे घंटा हो चुका है अब देख सकते हैं चावल उरत दल पोहा सब कुछ अच्छे से सोख हो चुका है पहले चावल के साथ साथ ओहा साबुदना मिश्चर को मिलाते हुए ग्रैंड कर लेंगे ध्यान रहे बैटर को हमें ठीक रखना है इसलिए थोड़ा थोड़ा पाने डाल कर ग्रैंड करेंगे अब औरत दल को ग्राइंड करेंगे अगर हम चावल और दाल को मिला कर ग्राइंड करेंगे तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है अगर आप इंडिविज्वल ग्राइंड करेंगे तो जल्दी हो जाएगा अब यह टॉटल मिक्स्चर को स्पून चलाते हुए चार पांच मिनुट तक अच्छे से फेंट लेंगे तैकि हमारे बैटर हलका हो जाए और जल्दी से फार्मेंटेशन भी हो जाए बैटर को फार्मेंटेशन के लिए छे से साथ घंट लगी जाता है अगर मौसम थंड़ा है आठ से नौ घंट तक टाइम लगता है अब ढकन डालके फार्मेंटेशन के लिए छोड़ देते हैं अब देख सकते हैं बढ़िया फार्मेंटेशन हो गया है फार्मेंटेशन होने के लिए साथ घंट टाइम लगा अब बैटर का टेक्स्चर भी देख सकते हैं हमें जो टेक्स्चर चाहिए था वही टेक्स्चर आ गया अब यही बैटर से में चार डिफरेंट पिस बना कर दिखाऊंगी अब जितना हमें चाहिए उतना बैटर बाउल में निकाल कर उसी में ही स्वाद के अनुसर नमक मिलाएंगे ध्यान रहे पूरा बैटर में नमक नहीं मिलाएंगे पूरा बैटर में नमक मिलाने से बैटर खटा हो जाएगा ये बैटर से में पहले इडली बना कर दिखाऊंगी इसके लिए इडली प्लेट को ओयल से ग्रिसिंग करके बैटर फिलिंग कर लगे एक साइड में इडली कुक करने के लिए इडली मोल्ड को काड़े में प्लेस करेंगे और दूसरे तरफ तावा गरम करने के लिए गैस के उपर तावा को चड़ा दिया हूँ तावा अच्छे से गरम हो चुका है अब बैटर डाल के दोसा बनाएंगे बैटर डालने से पहले ओईल ग्रीसिंग कर लेंगे ओईल ग्रीसिंग करने के बाद थोड़ा सा पानी छिड़कने से दोसा सेब बनाने के लिए स्पून हीजी ली चला सकते हैं देखे दोस्तों यहां पे दोसा पक चुका है मैं यहां पे एक पाउडर डोसा के ऊपर स्प्रिंकल कर रही हूँ यह पाउडर को इडली डोसा पोडी ड्राय चटनी या गन पाउडर भी कहते हैं गन पाउडर के साथ घी या ओल डाल कर दोसा को सर्व किया जाता है आप देख सकते हैं अमरा दोसा बहुत इजी ली दावे से निकल रहा है इसका रीजन भी जान लीजिए बैटर बनाने के लिए हम साबुधना भी डाले थे अब वही बैटर से और एक साथ इंडियान ब्रेक्फास्ट रेसिपी उत्तपम बनाएंगे दोस्तो हमारे इडली बन गए होगा इडली मोल्ड को कड़े से निकल लेते हैं मोल्ड से इडली तुरंद नहीं निकलेंगे दो तीन मिनिट ठंडा होने के बाद ही इडली को निकलेंगे अब उत्तपम भी पक चुका है इसके उपर भी गन पाउडर स्प्रिंकल करेंगे यह गन पाउडर बनाने का प्रोसेस जानने के लिए आई बटन पर क्लिक किजिए या मेरे प्लेलिस्ट भी जाके आप देख सकते हैं घी और गन पाउडर का आच्छा कॉंबिनेशन है घी एड़ करके उत्तपम को सर्व करेंगे यही बैटर से चौप्ड गाजर प्याज था राज़ करेंगे जाएं जामिर्च धन्यापता सब डालके कम आयल में टेश्टी और हेल्दी आप भी बनाएंगे दोस्तो आपने देखा एक ही बैटर से चार ब्रेकफ़स्ट रेसिपी आप जरूर से जरूर घर पे ट्राइ किजिएगा वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करना मत बूलिए आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्रेब नहीं किये तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दिज अबस्तो प्लीज एंच्छा लगाइक कर दो लूबस्तों कियांस अवीक कर दो लाइक कर दो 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 दो